Welcome our YouTube channel G S with Ashu. Bihar Parichari group D के लिए अति संभावित तीस प्रश्नों को देखने वाले हैं इस वीडियो में। इसमें सारे के सारे प्रश्न बहुत ही सिलेक्टेड दिए गए हैं जो आपके एग्जाम में डायरेक्ट आने की पूरी संभावना है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक और सेशन खत्म होने के बाद किसी भी एक ग्रुप में शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं और आप लोग भी सोचिएगा अपना आंसर क्या हो सकता है। पहला प्रश्न है, प्याज का लाल रंग किस रंग द्रव्य की उपस्थिति के कारण होता है? प्रश्न इंपॉर्टेंट है। प्याज का लाल रंग जिस रंग द्रव्य की उपस्थिति के कारण होता है वह है एंथोसाइनिन, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन सा एंजाइम आमाशय के अंदर प्रोटीन के पाचन में शामिल होता है? तो दोस्तों वह एंजाइम है pepsin, option number D. Pepsin enzyme जो कि आमाशय के अंदर प्रोटीन के पाचन में शामिल होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वर्ष दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में जनसंख्या वृद्धि दर सर्वाधिक थी? वर्ष दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार जिस राज्य में जनसंख्या वृद्धि दर सर्वाधिक थी वह राज्य है मेघालय, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, वह कौन प्रथम भारतीय था जिसने कांग्रेस के कोलकाता सत्र में स्वराज शब्द का प्रयोग कर स्वराज की मांग उठाई थी? तो दोस्तों वह प्रथम भारतीय थे Dadabhai Naoroji, option number B, जिसने कोलकाता के सत्र में स्वराज शब्द का प्रयोग कर स्वराज की मांग उठाई थी। दादा भाई नौरोजी ने स्वराज की मांग के लिए कोलकाता अधिवेशन में पहली बार स्वराज शब्द का प्रयोग किया था। अगला प्रश्न है, भारत में निम्नलिखित में से कौन सी फसल रबी मौसम के दौरान समूह में उगाई जाती है? रबी मौसम के दौरान समूह में उगाई जाती है वह फसल हो जाएगा गेहूं, सरसों और चना, ऑप्शन नंबर सी। रबी की फसलों को अक्टूबर और दिसंबर के बीच बोया जाता है तथा अप्रैल और मई के महीने में काटाई जाती है। जून और जुलाई में मानसून में खरीफ की फसलें बोई जाती है। सितंबर और अक्टूबर में कटाई की जाती है। चावल, ज्वार, कपास, मक्का खरीफ की फसलें हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भारत की स्वतंत्रता के समय निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे? भारत की स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे J B Kripalani, option number D.
अगला प्रश्न है, किस ब्रिटिश प्रशासक ने पहली बार स्वीकार किया कि अठारह सौ सत्तावन एक राष्ट्रीय विद्रोह था? तो दोस्तों वह ब्रिटिश प्रशासक थे डिजरेली, ऑप्शन नंबर डी, जिसने पहली बार स्वीकार किया कि अठारह सौ सत्तावन एक राष्ट्रीय विद्रोह था। अगला प्रश्न है, ईस्ट इंडिया कंपनी के गठन के समय भारत में मुगल शासक कौन था? प्रश्न इंपॉर्टेंट है। ईस्ट इंडिया कंपनी के गठन के समय भारत में मुगल शासक था अकबर, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बक्सर का युद्ध कब लड़ा गया था? तो दोस्तों बक्सर का युद्ध लड़ा गया था बाईस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ को, ऑप्शन नंबर डी। यह ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की कमान के तहत हेक्टर मुनरो के नेतृत्व में सेनाओं और मीर कासिम और बंगाल के नवाबों की संयुक्त सेनाओं के बीच लड़ा गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, कौन सा प्राचीन शहर अपने डॉकयार्ड और व्यापारिक गतिविधियों के लिए जाना जाता था? तो दोस्तों वह प्राचीन शहर था Lothal, option number D. Lothal शहर अपने डॉकयार्ड और व्यापारिक गतिविधियों के लिए जाना जाता था। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में राष्ट्रपति चुनाव पद्धति का स्रोत किस देश का संविधान है? तो दोस्तों यह है आयरलैंड का संविधान, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सत्तावन ज्ञानपीठ पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? सत्तावन ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है दामोदर मोजो जी को, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, टायलिन एंजाइम किसमें पाया जाता है? तो दोस्तों टायलिन एंजाइम पाया जाता है लार में, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से भौतिक राशियों के किस युग्म की विमाएं समान है? आंसर है ऑप्शन नंबर डी, कार्य और ऊर्जा का। अगला प्रश्न देखते हैं, उत्तल लेंस की शक्ति क्या होती है? तो दोस्तों उत्तल लेंस की शक्ति होती है धनात्मक, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, विश्व विकास रिपोर्ट किसका एक वार्षिक प्रकाशन है? विश्व विकास रिपोर्ट वार्षिक प्रकाशन है पुनर्निर्माण और विकास के अंतर्राष्ट्रीय बैंक का, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, पौधों का नर जनन अंग कौन सा है? पौधों का नर जनन अंग है पुंकेसर, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बॉल बेयरिंग का उपयोग निम्न में से किसके लिए किया जाता है? बॉल बेयरिंग का उपयोग किया जाता है घर्षण को कम करने के लिए, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखते हैं, जेट प्लेन किस सिद्धांत पर काम करता है? जेट प्लेन जिस सिद्धांत पर काम करता है वह है न्यूटन का गति का तीसरा नियम पर, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कौन सी अक्षांश रेखा देश की जलवायु को प्रभावित करते हुए भारत के मध्य से होकर गुजरती है? तो दोस्तों वह अक्षांश रेखा है कर्क रेखा, ऑप्शन नंबर सी।
कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। वह है गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम से। आगे दस प्रश्न हिंदी के शामिल किए गए हैं, चलिए देखते हैं। पहला है, निम्नलिखित शब्दों में से स्त्रीलिंग शब्द ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों इसमें स्त्रीलिंग शब्द हो जाएगा रियासत, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, खूंटी का बहुवचन शब्द निम्न में से क्या होगा? खूंटी का बहुवचन शब्द हो जाएगा खूंटियां, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जानबूझकर गलत काम करना अर्थ के लिए सही मुहावरा है। जानबूझकर गलत काम करना इसके लिए सही मुहावरा हो जाएगा जीती मक्खी निगलना, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, राजा रानी में कौन सा समास है? राजा रानी में समास हो जाएगा द्वंद्व समास, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखते हैं, जो सब कुछ जानता है उसके लिए एक शब्द होगा। जो सब कुछ जानता है उसके लिए एक शब्द हो जाएगा सर्वज्ञ, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखते हैं, नीचे दिए गए शब्द का विलोम शब्द बताइए। आपको आदरणीय शब्द का विलोम बताना है। तो दोस्तों आदरणीय शब्द का विलोम शब्द हो जाएगा तिरस्कृत, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित शब्दों में दिए गए विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन करें। तो दोस्तों इसमें तत्सम शब्द हो जाएगा कलश, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, जलज का क्या अर्थ है? तो दोस्तों जलज का अर्थ है जल में जन्म लेने वाला, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा शब्द कमल का पर्याय नहीं है? कमल का पर्याय नहीं है वारिधि, वारिधि जो कि बादल का पर्यायवाची शब्द है, जबकि सरसिज, अंबुज और पंकज ये तीनों कमल का पर्यायवाची शब्द है। अगला और अंतिम प्रश्न देखते हैं, दुर्जन का उपयुक्त विलोम शब्द चुनें। दुर्जन का उपयुक्त विलोम शब्द हो जाएगा सज्जन, option number B. Thank you.